नमस्कार, स्वागत है आपका the Polytechnic Classes में। आज है ये इंजीनियरिंग मैकेनिक्स का अगला लेक्चर। इससे पहले हम पढ़ चुके थे Newton's लॉ ऑफ मोशन के बारे में। वहाँ पे जब वीडियो लास्ट हो रहा था तो कुछ समझाना बाकी था। तो ऐसे Newton's लॉ ऑफ मोशन तो आप पिछले टेंथ क्लास में पढ़े होंगे, अगर कोई इंटर के स्टूडेंट हैं तो इलेवन एंड ट्वेल्व में भी पढ़े होंगे, तो आप आसानी से Newton's लॉ ऑफ मोशन इतना फेमस लॉ है फिजिक्स का कि आप आसानी से इसे जानते होंगे और बहुत बार अब तक पढ़ चुके होंगे। तो फर्स्ट लॉ में उन्होंने कहा था कि कोई भी बॉडी, यहाँ पे हमने आपका एक्चुअल डेफिनेशन जो था Newton's लॉ के तीनों जो मोशन है वो एक्चुअल में जो मोशन है न्यूटन साहब का दिया हुआ वो हमने लिखवा दिया है। यहाँ पे सिर्फ रिकॉल करने के लिए हमने उसका शॉर्ट फॉर्म केवल लिखा है ताकि आपको समझा, समझा सके आसानी से। देखिए, body wants to continue its state of rest और स्टेट ऑफ मोशन। कहने का मतलब कि कोई भी बॉडी है, अगर वो स्टेट मतलब अगर उसकी स्टेट है रेस्ट वाली तो वो रेस्ट में ही रहना चाहेगी, अगर उसकी स्टेट है मोशन वाली तो वो मोशन में ही रहना चाहेगी। अच्छा, मोशन यूनिफॉर्म मोशन, ध्यान दीजिएगा ये वर्ड इंपॉर्टेंट है यहाँ पे। यूनिफॉर्म मोशन में रहना चाहेगी और या तो रेस्ट में रहना चाहेगी। तो फिर आपके मन में एक डाउट आना चाहिए कि अगर कोई बॉडी रेस्ट में है और वो रेस्ट में ही रहना चाहती है तो फिर मूव क्यों करती है? और अगर यदि कोई बॉडी मूव कर रही है, मोशन में है, जैसे मान लिया जाए आप साइकिल चला रहे हैं, आपकी साइकिल मोशन कर रही है, तो फिर वो अगर आप ब्रेक ना भी मारे तो भी क्यों रुक जाती है? जाहिर सी बात है ये सवाल होना चाहिए। और यही तो बताने के लिए हमारे पास आपके सेमेस्टर में जो थर्ड इसी का इंजीनियरिंग मैकेनिक्स का जो थर्ड यूनिट है फ्रिक्शन, वही तो मेजर रोल निभाता है साइकिल के ऑटोमेटिक रुक जाने में। अगर आप ब्रेक नहीं भी लगाएँगे तो फ्रिक्शन के कारण रुक जाएगा, क्योंकि साइकिल के टायर, ये साइकिल या किसी भी पहिए, मतलब किसी भी वाहन के पहिए अपने, अपने मतलब कि टायर के सरफेस पर सड़क के द्वारा जो फ्रिक्शन लगता है उसी फ्रिक्शन के कारण उसमें बाधा उत्पन्न होती है और वो फाइनली जाके रुक जाता है। तो न्यूटन साहब ने ये कहा था कि हर बॉडी में एक इनर्शिया होता है। इनर्शिया मतलब जड़त्व। हर बॉडी का ये टेंडेंसी होता है। जैसे किसी छोटे बच्चे का बाय the way उसके मन कर दिया कि हम इस जलते हुए लालटेन को छुएँगे, तो बस आप उसको रोकने की कोशिश करिए, वो जाने की ही कोशिश करता है। तो बस उसी तरह से न्यूटन का फर्स्ट लॉ भी कहता है कि हर बॉडी अगर वो रेस्ट में है तो रेस्ट में ही रहना चाहती है, और अगर मोशन कर रही है तो मोशन ही करते रहना चाहती है। कब तक? अनटिल डिस्टर्ब्ड। अनटिल डिस्टर्ब कहने का मतलब कि जब तक कि उसे डिस्टर्ब ना करे। कौन डिस्टर्ब करेगा? कोई external force. By the way एक फुटबॉल का मैच हो रहा है, किसी खिलाड़ी ने यहां से किक मारा, फुटबॉल अब इस दि-, इस दिशा में जा रहा है। अब अगर बाय the way यहां तक इसे कोई डिस्टर्ब ना करे, आप कुछ समय के लिए मान लीजिए कि जमीन पर लगने वाला गेंद और जमीन के बीच लगने वाला फ्रिक्शन भी खत्म हो गया, तो क्या ये फुटबॉल कभी रुकेगी? नहीं।
हाँ, हवा का ड्रैग भी आपको आप मतलब निग्लेक्ट कर दीजिए, तब ये फुटबॉल कभी नहीं रुकेगी। लेकिन फिर देखिए बाय the way यहां से कोई खिलाड़ी आया और इसे किक किया दोबारा इधर, तो फिर उसका डायरेक्शन चेंज हो गया, अब इधर की ओर मूव करने लगेगी। हो सकता है यहाँ पे कोई खिलाड़ी है या फिर यहाँ पे कोई गोलकीपर है, उसने गेंद को पकड़ लिया गोल में जाने से पहले, तो वो रेस्ट में आ गई। यानी कि यदि कोई बॉडी मोशन में है तो रेस्ट में लाना, उसका डायरेक्शन चेंज करना, करता कौन है? कोई एक्सटर्नल फोर्स जो उस पर अप्लाई होता है। तो न्यूटन साहब का फर्स्ट लॉ यही कहता था। सेकंड लॉ में उन्होंने बताया कि rate of change of momentum is directly proportional to imposed load, यानी कि जो मोमेंटम होता है, मोमेंटम क्या होता है ये हमने आपको पहले वाले वीडियो में अच्छे से बता दिया है। तो rate of change of momentum यानी कि मोमेंटम के बदलने का दर जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल का सिंबल डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है इंपोज्ड फोर्स के, यानी कि जो फोर्स उस पर लगाया जा रहा है, और ये इफेक्ट जो होता है उसका डायरेक्शन वही डायरेक्शन होता है जो फोर्स का डायरेक्शन होता है। और इसी न्यूटन साहब के सेकंड लॉ से ही ये फार्मूला आया था एफ बराबर एम ए, जिसे आप न्यूमेरिकल बनाने में एक वन मार्क्स के लिए यूज करेंगे, जहां एफ क्या है फोर्स, एम क्या है मास एंड ए क्या है एक्सेलरेशन। ठीक है, एफ है फोर्स, एम है मास और ए है एक्सेलरेशन। ठीक है, न्यूटन का सेकंड लॉ से वो फार्मूला आया था। थर्ड लॉ में आप लोग, ये तो थर्ड लॉ सबको याद होता है, फर्स्ट और थर्ड सबको याद होता है, सेकंड में लोग कंफ्यूज करते हैं, इसलिए आप सेकंड भी अच्छे से याद करेंगे। इक्वल एंड अपोजिट डायरेक्शन नहीं, equal and opposite reaction, equal and opposite reaction यानी कि हर क्रिया के बराबर एवं विपरीत प्रतिक्रिया होती है। अगर आपने कोई क्रिया किया तो उसके बराबर और विपरीत में प्रतिक्रिया होती है। जैसे बाय the way आप नाव में से, पानी में कोई नाव रखी हुई है, उस पर से जंप लगा के आप नदी के किनारे पर चले गए उछल के, तो क्या होता है कि नाव पीछे की ओर चली जाती है, क्योंकि आपने अपने पैर से नाव पे जो फोर्स लगाया आगे जाने के लिए, तो एक्चुअल में नाव पर भी फोर्स लगा पीछे जाने, पीछे जाने को, तो नाव चूंकि पानी में थी तो वो पीछे चली जाती है। अब पेड़ के किसी लंबी टहनी पर से अगर कूदेंगे तो वो पेड़ की टहनी भी झूलना स्टार्ट करती है, क्योंकि आपने कूदने के लिए जो फोर्स लगाया वो उस टहनी पे भी पड़ा। तो इसीलिए थर्ड लॉ के अनुसार यानी कि हर एक्शन का इक्वल एंड अपोजिट रिएक्शन होता है। तो ये यहां तक था Newton's law of motion. अब हम लोग पढ़ते हैं Newton's Law Of Gravitation. उन्होंने ग्रेविटी के बारे में क्या कहा। जनरली ये स्टूडेंट्स के बीच मान्यता होती है कि ग्रेविटी एक ऐसा फोर्स है जो अर्थ लगाती है ऑब्जेक्ट्स पे, जबकि ऐसा नहीं है। ग्रेविटी एक ऐसा फोर्स है जो हर ऑब्जेक्ट एक दूसरे ऑब्जेक्ट पे लगाता है। ठीक है, तो इसके बारे में हम आपके सामने अभी लिखते हैं। ये रहा Newton's Law Of Gravitation. ठीक है, इसमें लिखा गया है every body attracts another body. हमने आपको बताया ना अभी कि ग्रेविटी जो फोर्स है, ग्रेविटेशनल फोर्स है, वो अर्थ केवल नहीं लगाती है, बल्कि इस ब्रह्मांड में जितने भी ऑब्जेक्ट हैं, चाहे ग्रह हो, उपग्रह हो या फिर स्टार्स हो, सैटेलाइट्स हो, यानी कि जितने भी चीज हैं इस ब्रह्मांड में, वो सभी एक दूसरे पे ग्रेविटेशनल फोर्स लगाती है। सब कुछ एक दूसरे को आपस में खींच रहा है, हर वस्तु एक दूसरे को आपस में खींच रहा है, और उसी फोर्स को ग्रेविटेशनल फोर्स कहते हैं। इसलिए इसका पहला लाइन है एवरी बॉडी, प्रत्येक बॉडी अट्रैक्ट्स, आप जानते हैं अट्रैक्ट्स मतलब अपनी ओर खींचना, आकर्षित करना, अट्रैक्ट्स अनदर बॉडी यानी कि दूसरे अन्य बॉडी को। फिर अगला लाइन देखिए, the force of attraction between any two body is directly proportional to their masses. इसमें बोला गया, न्यूटन साहब ने ये बोला था जब ये ग्रेविटेशन वाला ला दिया गया तो उन्होंने कहा कि जो दोनों के बीच लगने वाला फोर्स है, जिस फोर्स के बारे में हम बात कर रहे हैं ग्रेविटेशनल फोर्स, वो फोर्स जो है वो किस पे डिपेंड करता है, तो उन्होंने बताया कि डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। डायरेक्टली प्रोपोर्शनल कहने का मतलब समानुपाती होता है, यानी कि जैसे जैसे ये टर्म बढ़ेगा वैसे वैसे ये टर्म भी बढ़ेगा। इनवर्सली प्रोपोर्शनल का क्या मतलब होता है? इनवर्सली प्रोपोर्शनल का मतलब होता है कि जैसे जैसे इस तरफ वाला टर्म बढ़ेगा वैसे वैसे इस तरफ वाला टर्म घट जाएगा। तो ये ध्यान से पढ़िए इस लाइन को। इन्होंने लिखा कि the force, वही force, gravitational force, the force of attraction between any two body is directly proportional to their masses. कहने का मतलब कि जो ग्रेविटेशनल फोर्स जिसकी हम बात कर रहे हैं वो उसका जो अमाउंट है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है किसके, दोनों वस्तु के मास का। मास क्या होता है हमने आपको पहले बता चुका है, ठीक है। तो जितना ज्यादा मास होगा उतना ज्यादा फोर्स लगेगा। कहने का मतलब जो जो भी वस्तु है वो अपने पास जितनी ज्यादा क्वांटिटी में अपने पास मैटर स्टोर किए हुए है, और दोनों बॉडी की बात कर रही है, एक बॉडी के नहीं, दोनों बॉडी का मिला करके, ऐसे आप समझिए जैसे कि एफ जो है, ये एफ कौन वाला एफ है, यानी कि ग्रेविटेशनल फोर्स है, ठीक है, ग्रेविटी के कारण लगने वाला फोर्स, ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है दोनों के मास पर, एम वन पहले वस्तु का मास और एम टू दूसरे वस्तु का मास, दोनों वस्तु के मास के मल्टीप्लिकेशन के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल आप समझिए, यानी कि जितना ज्यादा ये वैल्यू उतने ज्यादा ये वैल्यू, ठीक है। और अगला लाइन ये भी कह रहा है and inversely proportional to the square of distance between them, यानी कि मान लिया जाए जैसे ए एक वस्तु है ए, ये एक वस्तु है बी, ठीक है, ये मिस्टर रामलाल की वस्तु होगी, ये मिस्टर श्यामलाल की वस्तु होगी। अब इन दोनों के बीच की कुछ तो दूरी होगी ना, इसे हम कहते हैं स्मॉल डी से बता देते हैं डी, ठीक है। इसका कुछ मास भी होगा, ये एम वन रहा और ये एम टू रहा। तो हमने यही बताया यहाँ पे कि एफ जो है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है M one and M two के, ठीक है। अगला लाइन में बोला गया कि जो एफ है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है दोनों के बीच के डिस्टेंस के स्क्वायर के। ये देखिए स्क्वायर, दोनों के बीच के डिस्टेंस डी के स्क्वायर के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है, ठीक है। अब हम इस दोनों प्रोपोर्शनलिटी को एक साथ मर्ज, मर्ज कर देते हैं, ठीक है। M one and M two के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल और डी स्क्वायर के इनवर्सली प्रोपोर्शनल। ये रहा Newton's Law Of Gravitation. अच्छा, अब आप पहले भी कहीं किसी क्लास में जरूर पढ़े होंगे कि अगर आपको प्रोपोर्शनलिटी का सिंबल हटा के इक्वालिटी का सिंबल यूज करना है तो आपको एक कांस्टेंट से मल्टीप्लाई करना होगा, ठीक है। कहने का मतलब ये है कि यदि आप ये समानुपाती वाला चिन्ह हटाना चाहते हैं और बराबर वाला चिन्ह लगाना चाहते हैं तो आपको किसी न किसी एक कांस्टेंट यानी कि अचर मान से गुना करना पड़ेगा। यहां हम अचर मान को ले लेते हैं जी, तो चूंकि बात हो रही है ग्रेविटेशन की इसीलिए यहां पे हमने ले लिया है G, G M one M two by D square. बस यही सिंपल सी बात है। एफ बराबर G M one M two by D square, ये फार्मूला आपको याद करना है, स्टार मार लीजिएगा, ठीक है। ग्रेविटी से सवाल आता है तो इस फार्मूले से सवाल जरूर आता है। एफ बराबर G M one M two by D square, F बराबर G M one M two by D square, F बराबर G M one M two by D square. इस मंत्र को आप याद कर लीजिए, ये बढ़िया श्लोक है, एक नंबर जरूर दिलाएगा, ठीक है। तो ये रहा Newton's Law Of Gravitation. अब हम आगे पढ़ेंगे, अब फोर्स सिस्टम में एंटर कर देंगे। अब फोर्स सिस्टम में एंटर करेंगे। यहां तक जो चल रहा था वो बेसिक ऑफ मैकेनिक्स था, यानी कि कुछ मैकेनिक्स शब्द से, मतलब मैकेनिक्स विषय से इंट्रोडक्शन ही था एक तरह से, आप समझिए। यहां तक बेसिक बेसिक कुछ टर्म्स थे जिसका डेफिनेशन आपने समझा, जाना, Newton's Law Of Motion के बारे में यहां तक जाना। अब हम लोग एंटर करेंगे फोर्स में, और वो एक्चुअल में मैकेनिक्स का यही काम है कि किसी बॉडी पे फोर्स लगाओ, वो रेस्ट में है तो रेस्ट की स्टडी करो, वो मोशन में है तो मोशन की स्टडी करो। तो हम नेक्स्ट क्लास से फोर्स सिस्टम स्टार्ट कर देंगे और यहां पर इस क्लास को एंड करते हैं। जुड़े रहिए द Polytechnic Classes से और पढ़ते रहिए मन लगा के। Thank you.